नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, ये है दुनिया की सबसे अमीर राशि। साल 2024 से साल 2050 तक सातवें आसमान पर रहेगा इन राशि वालों का भाग्य। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब 12 राशियों में से कुछ राशियाँ बहुत ही भाग्यशाली साबित होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी अब इन राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है, जिससे इन राशि वालों के लिए माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2023 से जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी अब इन राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है, जिससे इन राशि वालों के लिए माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होने वाला है। इस समय इन राशि वालों को माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अनेक प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरियाँ, बड़े-बड़े लाभ, धन लाभ और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। और भाग्यशाली राशियाँ कौन-कौन सी है जिनके लिए माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2024 से साल 2050 तक का समय अच्छा समय साबित होगा और इस समय में इन राशि वालों को मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी। आपको उन्हीं कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो इन राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सच्चे मन से वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें, जिससे माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सके। साथ ही साथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें, ताकि समय-समय पर इसी प्रकार की ज्ञान, महत्वपूर्ण ज्ञानवर्धक वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। बात करते हैं उन भाग्यशाली राशियों के बारे में जिनके लिए माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा और इस समय में इन राशि वालों का भाग्य रहेगा सातवें आसमान पर। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक हमारे जीवन में राशियों का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, क्योंकि राशियों के आधार पर ही व्यक्ति के जीवन में आने वाले समय के बारे में पता लगाया जा सकता है।
यदि ग्रह नक्षत्रों की स्थिति में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन होता है तो इसका सीधा असर कुछ राशियों पर पड़ता है। हर व्यक्ति को अपने जीवन में अच्छे और बुरे दौर से गुजरना पड़ता है। यदि ग्रह की दशा ठीक हो तो व्यक्ति के जीवन में खुशियों का वास होता है, लेकिन यदि ग्रहों की दशा ठीक ना हो तो व्यक्ति को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे में अब माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से 12 राशियों में से कुछ राशियाँ बहुत ही भाग्यशाली साबित होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से कुछ ऐसे महाशुभ संयोग, राजयोग और माँ लक्ष्मी योग के निर्माण हो रहे हैं, जिससे कि इन राशि वालों के लिए साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय रहने वाला है। माँ लक्ष्मी अब 12 राशियों में से इन राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है। माँ लक्ष्मी की कृपा इन राशि वालों पर अब पड़ने वाली है और इन राशि वालों के लिए अब समय 2024 से 50 2050 तक का बहुत ही भाग्यशाली साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वालों को अब उनके भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। माँ लक्ष्मी की कृपा से अब इन राशि वालों का भाग्य चमकने वाला है, जिसकी वजह से इन राशि वालों के जीवन में माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियाँ ही खुशियाँ। समय न गंवाते हुए आइए जानते हैं उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जिन पर माँ लक्ष्मी की कृपा रहने वाली है, जिनके लिए माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, सबसे खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में जो पहली राशि आती है दोस्तों, वो है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें कि माँ लक्ष्मी आपके ऊपर बहुत अधिक मेहरबान होने वाली है, जिससे कि आपके लिए साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, पिछले समय में, पिछले कुछ समय से जितनी भी आपके जीवन की समस्याएं हैं वो सब अब समाप्त होने वाली है, क्योंकि ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। आपको आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। आप अपने परिवार के साथ खुशी जीवन बिताने वाले हैं। आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी होगी। बिजनेस करने वाले लोगों को अपने बिजनेस में लाभ भी मिलेगा। आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। कन्या राशि वालों, आपको बता दें, यदि आप कोई नया वाहन या मकान खरीदना चाहते हैं तो इस समय ये मनोकामना आपकी अवश्य ही पूरी होगी। आपकी समस्त कार्य बनने वाले हैं और आपको बता दें कि माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके जीवन में अब खुशियाँ ही खुशियाँ आने वाली है।
धन प्राप्ति करने के योग आपके लिए अब बन रहे हैं। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से कन्या राशि वालों को अपने जीवन में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहेगी, ये कहना गलत नहीं होगा। कन्या राशि वालों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके लिए साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं, इस समय को अपने हाथ से ना जाने दें। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर होने वाली है। माँ लक्ष्मी कुंभ राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न रहने वाली है, जिसकी वजह से कुंभ राशि वालों आपके लिए साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। इस समय में कुंभ राशि वालों आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। धन लाभ मिलने के बहुत सारे अवसर आपको प्राप्त होंगे। धन प्राप्ति के योग आपके लिए इस समय में बनने वाले हैं। आप नया वाहन या फिर मकान भी खरीद सकते हैं। आपके जीवन में धन संबंधी जो परेशानियां थी वो सब अब दूर होने वाली है। प्रेम करने लो, वाले लोगों को उनके प्रेम में सफलता मिलेगी और आपके लिए ये समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। कुंभ राशि वालों, आप महसूस करेंगे ये समय माँ लक्ष्मी का के आशीर्वाद से आपके लिए बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होगी। साथ ही साथ साथ आपको बता दें, जो लोग विदेश में जाकर पढ़ाई या नौकरी करने का सपना देख रहे हैं वो सपना भी इनका पूरा होगा, क्योंकि माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से इस समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है। ये कहना गलत नहीं होगा कुंभ राशि वालों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2024 से साल 2050 तक का समय आपके लिए बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं, समय को अपने हाथ से ना जाने दें। अगली राशि दोस्तों खुशनसीब राशि है सिंह राशि। जी हाँ दोस्तों, सिंह राशि वालों को बता दें आपके ऊपर माँ लक्ष्मी बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है, जिससे सिंह राशि वालों आपके जीवन में माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियाँ ही खुशियाँ। जी हाँ दोस्तों, इस साल 2024 से 2050 तक का समय आपके लिए सिंह राशि वालों बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। आपको बहुत फ़ायदे मिलने वाले हैं और आपको बता दें आपके जीवन में समस्त प्रकार की परेशानियां खत्म होंगी और आपके जीवन में आपको सफलता ही सफलता मिलने वाली है। विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा साबित होने वाला है। आप अपने प्रतियोगी परीक्षा में सफलता प्राप्त करेंगे।
आपके जीवन में समस्त प्रकार की परेशानियां खत्म होंगी और आपके जीवन में आपको सफलता ही सफलता मिलने वाली है। विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा साबित होने वाला है। आप अपने पर, प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता प्राप्त करेंगे। साथ ही साथ आपका पढ़ाई में मन लगेगा और आपको अपनी कार्यक्षेत्र में किसी भी प्रकार की बहुत बड़ी खुशखबरी भी मिल सकती है। जो लोग नौकरी करते हैं, नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त होने वाली है। नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग रहेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें सिंह राशि वालों, माँ लक्ष्मी का वास आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगी। आपको संतान प्राप्ति का भी शुभ लाभ होगा। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो आपके लिए ये आपके पक्ष में रहेगा। इस समय में आपको ये सपना पूरा होगा। माँ लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि से सिंह राशि वालों, आपके ऊपर उनका आशीर्वाद बना हुआ है। ये समय माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2024 से साल 2050 तक का समय आपको आपके लिए बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। समय का भरपूर लाभ उठाएं, समय को अपने हाथ से ना जाने दें। इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है मिथुन राशि। जी हाँ दोस्तों, मिथुन राशि वालों, आपको बता दें माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर साल 2000 साल 2024 से साल 2050 तक रहने वाली है, जिसकी वजह से आपको विदेश यात्राएं करने का भी मौका मिल सकता है, जो यात्राएं आपके लिए सफल साबित होगी। यदि आपका कोर्ट कचहरी में कोई मामला जूझ रहा है, कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा है, तो आपको इस समय में सफलता प्राप्त होने वाली है। ये फैसला आपके पक्ष में आ सकता है। इसके साथ ही आपकी रुचि धार्मिक कार्यों में लगने वाली है। आपको बता दें माँ लक्ष्मी की कृपा से आपको इस समय में अचानक धन लाभ प्राप्त होंगे और आपको बता दें धन प्राप्ति के योग बने रहेंगे। माँ लक्ष्मी का योग आपके माँ लक्ष्मी का योग बन रहा है, राजयोग का निर्माण हो रहा है। मिथुन राशि वालों, समय आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगा। आपका मानसिक स्वास्थ्य ठीक रहने वाला है। किसी भी प्रकार की समस्या को लेकर आप चिंतित ना हो, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। इस समय में की गई यात्रा भी आपके लिए अवश्य सफल सफल साबित होगी। आपके परिवार में खुशियां ही खुशियां बनी रहेंगी।
घर परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा। कहना गलत नहीं होगा मिथुन राशि वालों, माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर साल 2024 से साल 2050 तक के समय में बहुत ही अत्यधिक रहने वाली है, जिससे आपको चारों तरफ से खुशियाँ ही खुशियाँ प्राप्त होंगी। जी हाँ दोस्तों, अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर साल 2024 से साल 2050 तक के समय में रहने वाली है। माँ लक्ष्मी आपके ऊपर बहुत अधिक प्रसन्न रहने वाली है। इस वजह से आपको बता दें वृषभ राशि वालों के जीवन में जितने भी दुख, दर्द और कष्ट थे वे अब समाप्त होने वाले हैं। आपको बता दें, आपको चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां प्राप्त होने वाली है। आपको संपत्ति में लाभ होने वाला है। आपकी जो भी समस्याएं हैं, जीवन से जुड़ी समस्याएं हैं, वो सभी समस्याएं दूर होने वाली है। यदि आप कोई भी कार्य दूसरों की भलाई के लिए करेंगे तो आपको माँ लक्ष्मी की कृपा उसमें अवश्य लाभ दिलाएगी। साथ ही साथ ज़मीन खरीदने के लिए ये समय आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाला है। आप नया वाहन, मकान भी खरीद सकते हैं। प्रॉपर्टी की दृष्टि से ये समय राशि वालों के लिए बहुत अनुकूल साबित होगा। साथ ही साथ आपको बता दें, प्रेम संबंधों से संबंधित मामलों के लिए ये समय आपके लिए बहुत अच्छा होगा। प्रेम संबंध मजबूत होंगे, वैवाहिक जीवन में मधुरता आएगी, प्रेम संबंधों में गहराई आएगी। और आपको बता दें, आप अपनी सेहत का भी ध्यान रखें, दूसरों के बारे में सकारात्मक विचार रखें, जिससे लोग आपके बारे में कहें कि आप वृषभ राशि वालों बहुत ही अच्छे इंसान हैं। दोस्तों आपको बता दें, वृषभ राशि वालों, माँ लक्ष्मी की कृपा से आपको 2024 से लेकर 2050 तक का समय चारों तरफ से धन लाभ की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। चारों तरफ से आपको धन लाभ ही होने वाला है, ये कहना गलत नहीं होगा। वृषभ राशि वालों, माँ लक्ष्मी की कृपा से इस साल 2024 से साल 2050 तक का समय आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं, समय को अपने हाथ से ना जाने दें। अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके लिए साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होने वाला है। दोस्तों, इस समय आपके लिए समय बहुत शुभ रहने वाला है। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके ऊपर जो आशीर्वाद बना हुआ है, जीवन में आपको कोई कष्ट नहीं आएगा, उसमें आपको हर जगह सफलता प्राप्त होगी। सफलता हासिल करने में आपको कोई नहीं रोक सकता।
आपको चारों तरफ से लाभ ही लाभ मिलेगा। बड़े लोगों से सहयोग मिलने से काम आपके आसान होंगे। कर्ज से आपको छुटकारा मिलेगा। कर्ज की कोई स्थिति है तो वो भी अब दूर होगी। मेहनत करके आपको लाभ मिलेगा। दाम्पत्य संबंधों में मधुरता आएगी। वैवाहिक क्षेत्र में मनचाही सफलता प्राप्त मिलेगी। और आपको बता दें, व्यावसायिक दृष्टि से ये समय आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होगा। चारों तरफ से मेष राशि वालों को आपको धन लाभ की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। जो लोग नौकरी करते हैं, नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी इनको प्राप्त हो सकती है, जिससे इनके घर परिवार में खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा। माता लक्ष्मी का स्मरण करके आपको मेष राशि वालों बहुत ही लाभकारी समय सिद्ध होगा। आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। कहना गलत नहीं होगा मेष राशि वालों, आपके लिए माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा साबित होगा। समय का भरपूर लाभ उठाएं, समय को अपने हाथ से ना जाने दें। इस लिस्ट में अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि जो है वो है तुला राशि। जी हाँ दोस्तों, तुला राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर साल 2024 से साल 2050 तक के समय में बनी हुई है, जिससे आपके लिए इस समय बहुत ही अच्छा साबित होगा। आपको बता दें, आपको कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। आपका जो व्यवसाय आप करते हैं उसमें आने वाले समय में चारों तरफ से लाभ होगा। आपको तरक्की प्राप्त होगी। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल करेंगे। आपके लिए समय पक्ष आपके पक्ष में है, इसका लाभ उठाएं। आपकी सभी योजनाएं पूरी होंगी। आप बुद्धि के बल पर परेशानी का समाधान निकाल देंगे। आपको आपके सामने नए अवसर भी आ सकते हैं, जिन पर आप विचार करेंगे तो आपको अवश्य ही लाभ होगा। पैसों से जुड़े मामले में आपको सफलता प्राप्त होगी। पारिवारिक एकता इस समय में बनी रहेगी। साथ ही साथ परिवार में वाद विवाद उत्पन्न ना करें तो बेहतर होगा। माता लक्ष्मी की दया दृष्टि तुला राशि वालों को आपके ऊपर साल 2024 से साल 2050 तक के समय में बनी हुई है। आपकी तमाम प्रकार की समस्याएं दूर होंगी। आपकी समस्त मनोकामनाएं माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से पूर्ण होगी। कहना गलत नहीं होगा तुला राशि वालों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके लिए दो साल 2024 से लेकर सा, साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। समय का लाभ उठाएं, समय को हाथ से ना जाने दें। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि आती है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर साल 2024 से लेकर साल 2050 तक के समय में बनी हुई है। आपके वैवाहिक जीवन में मधुरता आएगी, दाम्पत्य जीवन में खुशहाल रहने से मन प्रसन्न रहेगा, नौकरी में पदोन्नति मिलने से व्यापार में लाभ मिलेगा, व्यापार के नए अवसर बनेंगे, अचानक से धन लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं, जिससे आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। वाणी और व्यवहार पर संयम रखकर आप अपने बिगड़े हुए कामों को पूरा करेंगे और आपको बता दें कि कार्य क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। कार्य क्षेत्र के सभी काम समय पर पूरे होंगे। साथ ही साथ आपको बता दें, आप जितना गरीब और ज़रूरतमंद लोगों की मदद करेंगे, माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर उतनी ही अधिक बनी रहेगी, आपको व्यापार में सफलता प्राप्त होगी। वृश्चिक राशि वालों, आपको बता दें, इनकम के नहीं सोच रहे हैं, आपके लिए इस समय में नए नए व्यवसाय के रास्ते खुल रहे हैं, जिससे आपको धन प्राप्त होने वाला है। नया वाहन या मकान खरीदने के भी योग हैं। आपको बता दें, संतान प्राप्ति के भी योग हैं। घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा, कहना गलत नहीं होगा। वृश्चिक राशि वालों, आपके लिए माँ लक्ष्मी का निवास इस साल 2024 से साल 2050 तक का समय बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं, समय को अपने हाथ से ना जाने दें। ये थी वो कुछ भाग्यशाली राशियां जो माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से साल 2024 से साल 2050 तक के समय में इनको बड़ी बड़ी खुशखबरी और बड़े बड़े लाभ और खुशियां प्राप्त होने वाली है, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, माँ लक्ष्मी की कृपा दृष्टि साल 2024 से साल 2050 तक के समय में इन राशि वालों पर विशेष रूप से रहने वाली है, जिससे इन राशि वालों के जीवन में बहुत सी खुशियां आने वाली है। दोस्तों, सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय माँ लक्ष्मी।